दोस्तो रिचार्ज प्लान अब जा रहा है बढ़ने अब दो सिम कार्ड फोन में रखना आपके लिए पढ़ सकता है भारी क्योंकि अब तैरी प्लान को बढ़ाने जा रहा है ये कमपनी दोस्तो इसके पिछले दो साल पहले दिसंबर 2021 में रिचार्ज प्लान हाइक हुआ था यानि बढ़ा था टैरी प्लान बढ़ा था आपको पता होगा कि पहले आपका जो 99.000 रुपे का रिचार्ज प्लान आता था एक महिने के लिए उसे बढ़ा कर 155 रुपे कर दिया क्या ल कराना पढ़ सकता है आपके लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों हम आपको बताते कि जब यह रिचार्ज प्लान प्राइस हाइक होगा इससे आपके बहुत सारे नुकसान हूगे क्यों कि जो सीम कड़ आपका फोन में रहता है एक सीम करड को आप क्या करते आ realm फ़लान डलाकर उसे एक्टिवेट रखते हैं वो दो सीम कार्ड आपको जेब पर भारी पड़ जाएगा ता था जीओ एरटेल बोड़ा फोन आइडिया तीनों कमपनी में 150 से 155 रुपे में आपका टैरि फ़लान काम चल जाता था सबसे कम सिकम लेकिन उस प्लान को यदि 15 से एक्टिवेट रख सकते हैं यति आपके फोन में दो सीम कार्ड है तो उस कंडिशन में पहले क्या होता था कि आपका 300-300 रुपे में काम हो जाता था लेकिन अब आपके जेब पे 400-400 रुपे तक खर्ष बैठ सकता है यानि अब जो है रिचार्ट प्लान प्राइस हाइक होन जाएगा और उस प्लान को आपको ज्यादा पैसे में चुकता करना पड़ेगा यानि अब आलिम्टेट प्लान भी आने वाली समय में कुछ महीने में आपका बंद कर दिया जाएगा तो इस प्लान प्राइस हाई को लेकर सभी कंपनी अपना अपना टार्गेट पूरा करने जा रही है तो हो सकता है आने वाली समय में जब भी ए फ्लान बढ़ेगा हम आपको विडियो दे़ेंगे और आपकी राय क्या है क्या इस प्लान को बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए आप कमेंट करियेगा और अपना लाइक कर दिजेगा और इस वीडियो को लो सुर्पे खर्च करना पड़ेगा